A very special good morning मेरे प्यारे साथियों, मैं हूं खुशबू आप सभी के साथ एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग ये बात करने जा रहे हैं कि ये ANM अट्ठासी सौ तिरपन पदों के लिए जो वैकेंसी आई थी, जो राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार के द्वारा है। दोस्तों इस वीडियो में चलिए हम ये जानते हैं कि सिलेक्शन नहीं होने का मुख्य कारण क्या है। अधिक स्टूडेंट जो है काउंसलिंग में ही छटते हैं, आखिर क्यों? तो दोस्तों ये वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, यूजफुल रहने वाला है एंड इन्फॉर्मेटिव रहने वाला। तो इस वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक बने रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं सभी तमाम न्यू दर्शकों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप इस चैनल पे नए हो, पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एंड दोस्तों अगर आप भी एजुकेशन, मोटिवेशन एंड इंफॉर्मेशन से रिलेटेड वीडियो पाना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ प्रेस भी कर ले बेल आइकन को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मेरे प्यारे सज्जनों और सहपाठियों, देखिए मैं अभी राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार के ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ। दोस्तों जैसा कि मैं बताई कि आप लोगों को किस प्रकार ये ANM के ANM के अट्ठासी सौ तिरपन पदों के लिए जो वैकेंसी आई थी, जिनको जॉब दे दिया जाएगा। दोस्तों अभी इसमें काफ़ी स्टूडेंट क्वालिफाइड है, काफ़ी स्टूडेंट क्वालिफाइड है, तो क्या उन सभी को जॉब दिया जाएगा? यानी कि बारह हज़ार जो बच्चे क्वालिफाइड करें क्या उनको जॉब दिया जाएगा? तो दोस्तों बिल्कुल नहीं, क्योंकि वैकेंसी जो थी ये अट्ठासी सौ तिरपन पदों के लिए थी। तो अब हम लोग जानते हैं सबसे पहले कि किस प्रकार उनको इस बारह हज़ार में शामिल करा गया है, मतलब अ, कौन से मार्क्स एकेडमिक या फिर सीबीटी के आधार पे मतलब उनको यहाँ पे लिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे जो लिया गया है ये सीबीटी, सीबीटी के थ्रू यहाँ पे लिया गया है। लेकिन अब जो, जो अट्ठासी सौ तिरपन पदों के लिए जो वैकेंसी आई है तो इसमें मतलब किस प्रकार छाटा जाएगा, तो इसमें जो है दोस्तों सीबीटी, सीबीटी प्लस आपका जो एकेडमिक मार्क्स है, एकेडमिक मार्क्स है उस दोनों को ऐड करके आपका फाइनल मेरिट लिस्ट निकाला जाएगा। लेकिन अभी तक जो है ये सीबीटी के आधार पर ही इस बारह हज़ार में आपको लाया गया है। तो दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं कि बच्चे कहाँ गलती करेंगे कि उनको छाटा जाएगा। तो देखिए सबसे पहले बच्चे गलती इस बात में करते हैं कि फॉर्म भरते टाइम, फॉर्म भरते टाइम क्या करते हैं, जैसे फॉर्म भराया तो उसमें अपना कास्ट जो है, अ, कुछ भी दे देते हैं, उसमें अपना कास्ट कुछ दे देते हैं और ये जाति आय निवास जो भी होता है तो इसमें अपना कास्ट कुछ अलग दिए रहते हैं, तो यहाँ पे इनको सबसे पहले रिजेक्ट करा जाएगा।
उसके बाद दूसरी गलती क्या करते हैं, जो मैरिड हैं, जो मैरिड हैं वो पहले से क्या कर रखते हैं कि अनमैरिड में मतलब पापा का, अपने पिताजी का वो जाति आय निवास जो भी है सब मतलब वहाँ के पिता पिता के अस्थायी निवासी होने के कारण वहाँ का निवास प्रमाण पत्र होता है। लेकिन मैरिड होने के बाद वो अपना निवास प्रमाण पत्र कहाँ का बना लेते हैं, तो अपने ससुराल का, अपने ससुराल का वहाँ के पते से बना लेते हैं। फिर ये सब मैच नहीं होने के कारण तरह तरह की वहाँ पे परेशानियाँ झेलनी पड़ती है और उनको फाइनली रिजेक्ट करा जाता है। तो दोस्तों आप लोगों को ये सब गलती नहीं करना है, वहाँ पे अच्छे से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है। और ये जाति निवास जो है हमेशा मतलब याद रखिएगा कि अपने पिता के ही अस्थाई पते से आपको निवास प्रमाण पत्र बनाना है। और दोस्तों जैसा कि मैं अब आप लोग को बता दें कि अब जो है इस अट्ठासी सौ तिरपन पदों में, अट्ठासी सौ तिरपन में आप भी एक कैंडिडेट हो गए। कब? जब आपका मतलब एकेडमिक, आप लोग अपना देख लीजिए एकेडमिक मार्क्स। अब जो मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा ये सीबीटी प्लस एकेडमिक, ये सीबीटी प्लस एकेडमिक, ये दोनों के आधार पे अब मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। तो दोस्तों देखते हैं हम लोग क्या होता है और किस प्रकार सिलेक्शन होता है। तो नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए चैनल पे बने रहें। एंड अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब लाइक के एंड शेयर भी करें अपने दोस्तों में। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।